सु स्वागतम वेलकम बैक्स गर्ल गर्ल्स फोर यार सेकेंड टम पोर्षन यानि की दूसरी इकाई मैं में शिलपरी बैलो आपकी हिंदी शिक्षी का आज हम छटी कक्षा के लिए हिंदी वैकरन परने वाले है और आज का विशय है विशयशन और उसके प्रकार या उसके बेद adjective and types of and types तो सबसे पहले विशयशन की परिभाशा देखेंगे परिभाशा यानि की definition जो शब संग्या या सर्वनाम की विशयशा बताए उन्हें विशयशन कहते है यानि की संग्या संग्या मतलब noun सर्वनाम मतलब pronoun तो संग्या और सर्वनाम nouns और pronouns का importance बताए उन्हें विशयशन कहते है adjective कहते है जैसे काला, बड़ा, दयालू, कायर, आदी ए सब वर्से वो किसी न किसी का importance बताते है विशयशन बताते है तो शर्प्थ हुए विशयशन विशयशन में विशयश्यव का भी मत्व है अब विशयशन किसे कहते है जिन संग्या और सर्वनाम शब्दों की विशयश्ता बताई जाती है वे शब विशयश्यव होते है जैसे गुबारे वाला रंग बेरंगी गुबारे लेकर खड़ा है यहां क्या गुबारे वाला क्या लेकर खड़ा है रंग बेरंगे गुबारे लेकर खड़ा है तो रंग बेरंगे क्या हुआ वो गून है क्या लेकर खड़ा है गुबारे गुबारे मतलब बलुन्स लेकिन गुबारे कैसे है रंग बेरंगे तो रंगबे रंगे का मतलब गुबारे का गून दिखाया है कि रंगबे रंगे है वो कैसे है कलरफुल है तो रंगबे रंगे क्या हुआ विशेशन और रंगबे रंगे क्या है गुबारे है तो गुबारे क्या हुआ विशेश्य तो आपको दोनों को अंडरलाइन करना है नेहा के पास चार पुस्तके है कितने पुस्तके है? चार तो चार क्या हुए? विशेशन चार क्या है? पुस्तके है तो पुस्तके क्या हुआ? विशेश्य अतुल दो किलो सेप लाया क्या लाया सेव कितने लाये दो किलो तो दो किलो क्या हुआ विशेशन क्या लाया सेव तो सेव हुआ विशेश्य तो विशेशन की चार बेद होते है गुन वाचक विशेशन संख्या वाचक विशेशन परिमान वाचक विशेशन सार्वनामिक विशेशन सार्वनामिक विशेशन को संकेत वाचक विशेशन भी कहते है तो वापस विशेशन के चार बेद होते है गुन वाचक विशेशन, संख्या वाचक विशेशन, परिमान वाचक विशेशन और सार्वनामिक विशेशन सार्वनामिक विशेशन को संकेत वाचक विशेशन भी कहते हैं आईए इसे ही इंगलिश में क्या कहते हैं गुन वाचक विशेशन याने की adjective of quality उनका गुन परिमान वाचक विशेशन याने की quantity जो हम measures करते हैं centimeter, kilometer, liters तो एस अब क्या हुआ परिमान वाचक विशेशन, quantity संक्या वाचक विशेशन याने की adjective of numbers 1 to 100 जो वस्तू का, मनुष्य का, जगव का, जो संक्या बताते हैं numbers बताते हैं उसे adjective of number, संक्या वाचक विशेशन कहते हैं और last, संक्या वाचक विशेशन, मतलब demonstrative adjective उसे हम सार्वनामिक विशेशन भी कहते हैं तो हिंदी में गून वाचक विशेशन, परिमान वाचक विशेशन, संक्या वाचक विशेशन और संक्या वाचक विशेशन, याने की सार्वनामिक विशेशन गुन वाचक विशेशन को adjective of quality, परिमान वाचक विशेशन को adjective of quantity, संख्या वाचक विशेशन को adjective of number और संकेत वाचक विशेशन यानि कि सार्वनामिक विशेशन को demonstrative adjective कहते हैं तो आएए एक एक प्रकार देखेंगे गुन वाचक विशेशन वे शब्द जो संग्या या सर्वनाम शब्दों को के गुन, दोश, आकार, रंगरूप और अवस्ता आधी बताते हैं वे गुन वाचक विशेशन कहलाते हैं तो संग्या और सर्वनाम किसी वस्तु, पक्षु, पक्षी, प्रानी, मनुष्य, जगह, इसका गुन, दोश, आकार, रंगरूप और अवस्ता, कंडिशन उनके महत्व बताते हैं उसे गुन वाचक विशेशन कहलाते हैं जैसे सुन्दर, वो सुन्दर लड़की है, ताजमल सुन्दर है तो उनका गुन, ताजमल क्या है? संग्या तो संग्या का गुन बताता है सुन्दर, सुन्दर, गुलाबी, उच्चा, गोल, मोटा, काला, कायर, वहादूर, परिश्रमी, कामचोर, स्वस्त, दुर्बल, इस सब क्या है गुन वाचक विशेशन के वर्स है एक्जाम्पल से तो सुन्दर यानि की गुन गुलाबी अच्छा गुन उचा हिमाले उचा है गोल आकार तो इस सब वर्स गुन वाचक विशेशन के उधारन है अब संख्या वाचक विशेशन जो शब्द संग्या या सरवनाम की संख्या या गिन्ती बताते हैं वे संख्या वाचक विशेशन करलाते हैं मतलब कक्षा में पाच विद्यार्ती है तो विद्यार्ती क्या है संग्या संग्या पाच विद्यारती तो संग्या की संख्या बताई गई है गिंती बताई है नंबर बताया गया है तो उसे संख्या वाचक विशेशन कहते हैं पिच्छर के नीचे आप देख सकते हो चत की मुंदरे पर 4 चिरिया बैटे है के चत की मुंदरे पर 4 चिरिया बैटे है तो चिरिया क्या है संग्या तो संग्या की गिंती कितनी संख्या कितनी बताई है चार तो चार चिडिया विशेशन संख्या वाचक विशेशन तो चार चिडिया क्या हुए संख्या वाचक विशेशन अब दूसरे वाक्यों कुछ लोग सड़क पार कर रहे है तो यह संग्या क्या हुआ लोग तो लोग के बारे में उन्होंने बताया कि कुछ लोग पता नहीं कितने नंबर्स है Might be 8 है, 10 है, 15 है, 20 है, कितने पता नहीं लेकिन कुछ लोग सड़क पार कर रहे थे तो यह सब क्या है संख्या वाचक विशेशन अब संख्या वाचक विशेशन में दो प्रकार है निच्चित संख्या वाचक विशेशन मतलब पक्का नंबर पता है आपको बरापर सही नंबर पता है और निच्चित संख्या वाचक मतलब आपको नंबर पता नहीं कुछ करिब तो ए दो टाइप से संख्या वाचक विशेशन में निच्चित संख्या वाचक विशेशन मतलब जिन विशेशन सब्दों से किसी की निच्चित संख्या का पता चलता है पॉफेक्ट नमबर पता चलता है उन्हें निचित संख्या वाचक विशेशन कहते हैं अगर आपको बड़े सेलिब्रेट करना है तो ममी पहला क्वेशन ममी क्या पुछेगी तुम्हारे क्लास में कक्षया में कितने विद्याती है तो आप कहेंगे 40 है पॉफेक्ट नमबर य पॉफेक्ट नमबर यू निचित संख्या वाचक विशेशन लेकिन 40 है या 30 है पता नहीं टीचेज कितने तो कुछ तो टीचेज है तो वह हुए अनिचित तो ऐसे ही यहां मेरे पास चार कलम है कलम कितने है पेन कितने है चार पक्का चार है तो ए चार तीन हजार दस एक ए क्या हुआ निचित संख्या वाचक विशेशन पक्का आपको नमबर पता है पॉफेक्ट नमबर यू नो तो ए हुए निचित संख्या वाचक विशेशन मेरे पास चार कलम है चार कलम हमारे विद्याले में तीन हजार विद्यार्ती है तीन ह सेप लिए 10 सेप वैसे आगे एक लड़की स्कूल जा रही है कितने लड़की एक एक लड़की चार आम लाओ चार आम राम कक्षा में प्रतम आया तो एक चार प्रतम चार तीन हजार दस एक पॉफेक्ट नंबर पता है इसलिए एक क्या हुआ निचित संख्यावाचक विशेशन अब अनिचित संख्यावाचक विशेशन जिन विशेशन शब्दों से निचित संख्या का पता नहीं चलत अनिच्चित संख्या वास्यक विशयशन करते हैं जैसे बाजार में अननेek दुकाने हैं कितनी 20 से 12 हैंheld पता है क्या नाई बहूत सारे भी ने क्या क्या वान Cash अनिचित संख्य वाचक, पॉफेक्ट नंबर पता है क्या? नहीं, you don't know the perfect नंबर की 10 है या 12 दुकाने है या 20 है या 40 है, अनेक दुकाने थी, तो अनेक क्या हुआ? अनिचित संख्य वाचक विशेशन, फूल वाला बहुत से फूल लेकर खड़ा है, उसके पास कितने फूल है पता है, 10 है, 20 है, या 100 है, नहीं पता, इसने बहुत से फूल लेकर खड़ा है, तो अनेक बहुत एक क्या हुआ? अनिचित संख्य वाचक विशेशन, बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे, कुछ रुपे दे दू, कुछ, 10, 20, 40, ऐसे कुछ नहीं बोला है, कुछ रुपे तो 2, थोड़ा अनाच लाना, कितना का आए, नहीं पता, थोड़ा, थोड़ा अनाच लाना, अब हम देखेंगे, तीसरा प्रकर, परिमान वाचक विशेशन, परिमान का अर्थ है, माप या तौल, जैसे मैंने कहा, मेजरमेंट, वेटिंग, वेट, मेजरमेंट, तो उसे परिम केते हैं quantity संग्या या सर्वनाम शब्दों का मापतोल बताने वाले विशेशन शब्दों को परिमान्वाचक विशेशन कहलाते हैं जैसे हम दुकान में जाते हैं एक लिटर घी एक किलो शक्कर तो उसे क्या कहते हैं परिमान वाचक विशेशन जैसे मुझे 4 मिटर मुझे 4 लिटर दूद दे दू कितने लिटर चाहिए 4 लिटर से पॉफेक्ट नमबर पता है 4 लिटर मुझे 1 किलो घी देना पॉफेक्ट नमबर तो ए सब क्या है थोड़ा पानी 2 किलो मीटर रास्ता 3 लिटर तेल 1 किलो घी थोड़ी चीनी सारा गेहू ए सब क्या हुआ परिमान वाचक विशेशन अगर है आम देखेंगे पानी रास्ता तेल घी चीनी गेहू ए सब कॉंटिटी इमापते है और तोलते हैं तो ए सब क्या हुआ परिमान वाचक विशेशन अब परिमान वाचक विशेशन में भी दो प्रकार है निच्चित परिमान वाचक विशेशन और अनिच्चित परिमान वाचक विशेशन अब आपको confused नहीं होना है संख्या वाचक विशेशन और परिमान वाचक विशेशन म में हमने क्या पढ़ा कि ओर नंबर्ज जो हम संग्य और सर्वनाम को यूज करते हैं नंबर्ज गिनती वानटू थाउजन वॉटेवर वॉटेवर तो सिफ Numbers के बारे में यह परिमानवाचक क्या है? quantity के बारे में जो वस्तु हम cm, m, m, m मापते हैं, तोलते हैं उसे परिमानवाचक विशेशन कहते हैं तो उसमें भी दो प्रकार है निचित परिमान वाचक विशेशन यानि कि जिन विशेशन शब्दों से निचित मात्रा का पता चलता है उन्हें निचित परिमान वाचक विशेशन कहते है अगर ममी ने कहा कि जाओ दुकान में से चार किलो शक्कर लेके आओ तो आप जाकर चा चाहिए नहीं तो अहां जो पॉफेक्ट नंबर है चार ओ क्या है परिमान वाचक विशेशन चार किलो मतलब परिमान वाचक निच्चित परिमान वाचक विशेशन आपको पक्का पॉफेक्ट नंबर पता है तो यहां मा आगरा गई वहां से पाच किलो पेठा और चार मीटर कप्रा लाई उसने पक्का चार मीटर कप्रा लाया और पाच किलो पेठा लाया कार में चार लीटर पेटरोल डाले पारूल ने सुट के लिए चार मीटर कप्रा खरीदा तो ये चार लिटर, चार मीटर, पाच किलो, ये क्या हुआ? पॉफेक्ट नंबर, पॉफेक्ट कॉंटिटी, तो ये क्या है? निच्चित परिमानवाचक विशेशन, अब यहां है अनिच्चित परिमानवाचक विशेशन, जिन विशेशन शब्दों से निच्चित मातरा का होता है उन्हें अनिच्जित परिमानवाचक विशेशन कहते हैं आपको पता नहीं कि पंपना चाहिए क्या है perfect नम्बर क्ता नहीं और तो उसे पंपनीन वाचक केते हैं स्कूटर के थोड़ा पेट्रोल डलवा लो अभी थोड़ा है इतना एक लिटर, दो लिटर, च्यार लिटर, पाँच लिटर, या टंकी फूल कर दो, तो ओ पता नहीं, तो थोड़ा मतलब क्या हुआ अनिचित परिमान वाचक विशेशन, कुछ फल ले आओ, कुछ तो फल ले के आओ, एक किलो सेप, एदो किलो आम, पता नहीं, लेकिन कु कैसे यहां दूसरा है सारेचार मितर कप्रा अब यहां पॉफेक्ट नंबर पता है पॉफेक्ट नंबर पता है कुछ आम कुछ आम मतलब कितने चाहिए पाठ छे साथ दजन पता नहीं कुछ आम क्या हुए निच्चित नमबर पता नहीं दस किलो चीनी वपस पॉफेक्ट नंबर इसलिए वो निच्चित है थोड़ी सी मिर्च अब एक दो तीन चार मिर्च यह पता नहीं लेकिन थोड़ी सी मिर्च देना तो यह है अनिच्चित सारे चार मिटर कप्रा तो यह सब क्या है अनिच्चित और अनिच्चित के उधारन दिये गए है अब लास्ट टाइप सार्वनामिक विशेशन जब सर्वनाम शब्द को संग्या की विशेशता बताने के लिए प्रयोग किया जाता है तब वह सार्वनामिक विशेशन कहलाते है तो क्या कहते है सर्वनाम शब्द को संग्या की विशेशता बताते हैं सर्वनाम शब्द क्या है मैं तू स्वयम यह सब आप यह सब क्या है सर्वनाम शब्द तूम तू वह यह यह सब क्या है सर्वनाम शब्द तो सर्वनाम शब्द जो संग्या का importance बताता है उसे सारवनामिक विशेशन कहते है जैसे वह full सुन्दर है अब यहाँ संग्या क्या है? full सरवनाम क्या है? वह तो वह क्या? संग्या की विशेशता बताता है विशेशता क्या है? कि full सुन्दर है तो संग्या फुल विशेशता क्या है सुन्दर गुल तो वहां फुल सुन्दर है तो वहां क्या हुआ सर्वनाम और फुल क्या है संग्या तो सर्वनाम शब्द को संग्या की विशेशता बताता है यहां वहां फुल सुन्दर है यह बता रहा है इसलिए वहां क्या हुआ सार्वनामिक वि सर्वनाम घर संग्या तो के रहा है कि यह जो घर है वो मेरा है तो यह pointing out जो point कर रहे हैं सर्वनामिक विशेशन मत वो बताते हैं उदारन वे संत्रे यह पुस्त के वह बालग यह कमरा उस लड़के यह सब क्या है सार्वनामिक विशेशन के उधारन है तो आशा करती हूँ बच्चो आपको विशेशन और उसके प्रकार समझ में आया होगा यहां एक छोटा सा असाइमेंट है वो आपको इस प्रेजेंटेशन द्वारा और बड़ो की सायता से आपको कम्प्लिट करना है यह भी आपको पूरा आपके हिंदी ग्रामर नोटबुक में लिखना है पहले से यहां तक असाइमेंट कर नया पेज लेकर टॉपिक लिखना है नया टॉपिक विशेशन और उसके बेद और स्टार्टिंग से यहां तक आपको हिंदी ग्रामर नोटबुक में लिखना है तो मिलते हैं अगले प्रेजेंटेशन में तब तब बाय गर्ल्स थैंक यू, stay home, stay safe and also stay strong, be strong